सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने से पहले आप लोग को ये पता होना चाहिए कि अगर कोई रेक्टेंगुलर garden है, इसकी अगर लेंथ कितनी एक्स है और ब्रेथ या विड्थ कितनी है वाई है, तो इसका पेरीमीटर कितना होगा?
Two into x plus b.
Two into length plus breadth, two L plus B होता है। तो लेंथ को अगर मैंने एक्स अज्यूम किया और ब्रेथ को मैंने अगर वाई मीटर अज्यूम किया, so perimeter two into L plus B यानी कि two into x plus Y आ जाएगा। अब सुनो, उसने बोला half the perimeter of the rectangular garden whose length is, अब देखो तो हमने कहा let the length be x, let the length be x, और सुनो यूनिट मैंने मीटर लिखी, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में मीटर में बात कर रहे हैं, है ना। And the and the length and the breadth breadth of the garden be y meters, y meters, ठीक है ना। अब सुनो उसने क्या बोला, the perimeter of a rectangular garden whose length is four more than its width, है ना, लेंथ जो है वो विड्थ से क्या है, फोर मोर है, करेक्ट, इज 36। तो देखो इस क्वेश्चन को ऐसे पढ़ो आप, मैं बता रहा हूं, इस क्वेश्चन को ऐसे पढ़ो पहले, whose length is four more than its width, इतना पहले पढ़ो, ठीक। मतलब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन बताना जरा, लेंथ इज लेंथ और इसका मतलब इक्वल टू, लेंथ के बाद इज लगा हुआ है, इसका मतलब इक्वल टू फोर मोर, लेस है तो माइनस करना है और फोर मोर लिखा है तो ऐड करना है, यानी कि फोर ऐड करेंगे, then its width, then its width, मतलब लेंथ जो है वो फोर ऐड कर दें किसमें, विड्थ में, तब मिलती, मतलब जो लेंथ है वो विड्थ से फोर यूनिट ज्यादा है, ठीक। अब लेंथ की जगह क्या पुट करोगे, एक्स, और विड्थ की जगह क्या पुट करोगे, वाई प्लस फोर, ठीक है। तो ये इधर आ जाएगा, तो यहां से बनेगा x minus y is equal to plus four का मतलब फोर, ये फर्स्ट बन गई। अब सुनो उसके बाद, अब जरा ध्यान देना जरा, है ना, ध्यान देना जरा, अब ध्यान सुनो, अब इसको मत पढ़ो, इसको मत पढ़ो, इसको मत पढ़ो, इसको कट कर दो, कॉमा लगा हुआ है ना, कॉमा के बाद यहां से लेके यहां और फिर कॉमा लगा, इसको काट दो। अब क्वेश्चन पढ़ो, अब क्वेश्चन पढ़ो, क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं half the perimeter of rectangular garden is is 36 metre. अब समझ में आया कि नहीं? अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, अगर हम पेरीमीटर का क्या कर दें, हाफ, हाफ का मतलब वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दें, मतलब पेरीमीटर को अगर हम क्या कर दें हाफ, यानी हाफ करने का मतलब वन अपॉइंट टू से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना हो जाता है, 36 हो जाता है, ठीक। अब यहां से हो जाएगा हाफ इंटू, और पेरीमीटर की जगह हम कितना लिखेंगे, टू एक्स प्लस वाई, ठीक, अब यहाँ से क्या हो जाएगा?
सर आगे द डायमेंशंस.
हो गया, यहाँ से आ गया x प्लस वाई, बाहर वन बचा, वन का कोई मतलब है नहीं, तो x plus y is equal to thirty six, ये बन गई आपकी सेकेंड इक्वेशन यहाँ से। और सुनो, उसने आपसे क्या बोला? उसने आपसे बोला फाइंड डायमेंशन। जब भी डायमेंशन बोलेगा तो इसका मतलब हमें क्या निकालना है? लेंथ एंड ब्रेथ हमें निकालना है, ठीक।
हाँ।
और अगर सर्कल होता तो सर्कल की डायमेंशन निकालने का मतलब है सर्कल की रेडियस निकालते हैं, ठीक। अभी रेक्टेंगल है तो इसमें डायमेंशंस क्या होती हैं आपकी? लेंथ और ब्रेथ होती है, ठीक। नो, अब देखिए क्या करेंगे यहाँ से, x minus y is equal to four और यहाँ से x plus y is equal to thirty six add करेंगे तो ये कट जाएगा, तो two x is equals to forty, तो x is equals to twenty, यानी कि मीटर्स है ना। लेंथ कितनी आ गई? ट्वेंटी मीटर्स और ब्रेथ,
Excuse me sir.
हाँ बताइए,
Sir perimeter perimeter का फॉर्मूला तो two into x plus y होगा।
किया तो है, पेरीमीटर की जगह two into x plus y तो रखा है, ठीक तो है। क्वेश्चन जब मैं
Okay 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 sir, okay sir, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक।
Halftheperimeter thirty six दिया उसने। अब x की वैल्यू यहाँ रखोगे ट्वेंटी तो y कितना आ जाएगा आपका? सिक्सटीन मीटर, ब्रेथ आपकी सिक्सटीन मीटर आ गई। बताइए, ये एक अच्छा क्वेश्चन था, अब पूरे क्वेश्चन को पढ़िए, बताइए कोई डाउट है, पढ़ना आया आपको, बताइए।
Yes sir.
Yes, sir.